इस वीडियो में है Class 9th के एक्सरसाइज 7.4 का क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन में दिया है in figure P R greater than P Q and P S bisects angle Q P R, prove that angle P S R greater than angle P S Q. Question number 5 में हमें ये फिगर दिया है, तो फिगर से ही समझते हैं। हमारे पास एक ट्राइंगल है पी क्यू आर, इसकी साइड पी आर बड़ी है पी क्यू से। इसके अलावा जो हमारा ये एंगल है क्यू पी आर, यानी कि ये वाला एंगल, इसको एक लाइन बाइसेक्ट करती है पी एस। बाइसेक्ट करने का मतलब क्या होगा, इस एंगल को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। अगर हमारा एंगल मान लो ये एंगल 1 है और ये एंगल 2 है, तो बाइसेक्ट करने का मतलब होगा एंगल 1 और एंगल 2 एक दूसरे के इक्वल है। अब हमें ये प्रूव करना है कि angle P S R greater than P S Q, जो पी एस आर ये वाला एंगल है ये बड़ा है पी एस क्यू यानी कि इस वाले एंगल से। सो SOLUTION में सबसे पहले जो भी हमें दिया गया है उसको लिख लेंगे। हमें साइड के रिलेशन दिया गया है P R greater than P Q, P R बड़ी साइड है पी क्यू से ट्राइंगल पी क्यू आर में, तो पी आर के अपोजिट में कौन सा एंगल है, यहाँ पर देख सकते हो ये साइड पी आर है, इसके अपोजिट में है ये वाला angle Q. So P R की जगह पर मैं लिख देता हूँ एंगल क्यू ग्रेटर देन का साइन एज it is. इसके बाद पी क्यू जो साइड है इसके अपोजिट में कौन सा एंगल है, एंगल आर. देख सकते हो ये पी क्यू साइड, इसके अपोजिट में एंगल आर आ गया। सो पी क्यू की जगह पर आ जाएगा एंगल आर. रीजन आपको पता ही है, angle opposite to longer side is greater. जो भी बड़ी वाली साइड होती है उसके अपोजिट में बड़ा वाला एंगल होता है किसी भी ट्राइंगल में। रीजन हो गया। अब जो भी हमारा ये रिलेशन आया है, इस रिलेशन में दोनों साइड, इस साइड में भी और इस साइड में भी हम एंगल 1 को ऐड कर देंगे। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ add angle 1 both side, दोनों साइड में हम यहाँ पर एंगल 1 को ऐड कर देंगे। सो यहाँ पर सबसे पहले आएगा एंगल क्यू, प्लस करेंगे हम इसमें एंगल 1, साइन हमारा greater than as it is रहेगा, और दूसरी साइड में यहाँ पर क्या है हमारा एंगल आर, सबसे पहले इसी को लिखेंगे, उसके बाद फिर से इसमें प्लस कर देंगे एंगल 1। हमने दोनों साइड, इस साइड में भी और इस साइड में भी एंगल 1 को ऐड कर दिया। अब आप ध्यान से देखो, जो हमारा ये एंगल है क्यू पी आर, ये पूरा एंगल, इसको पी एस लाइन, ये वाली लाइन बाइसेक्ट करती है, यानी कि एंगल 1 और एंगल 2 एक दूसरे के इक्वल हैं, यानी कि इस वाले एंगल की जगह हम एंगल 2 लिख सकते हैं। सो नेक्स्ट लाइन में हम लिख देते हैं एंगल क्यू प्लस में angle 1 as it is, greater than का sign as it is, angle R आ जाएगा, प्लस में यहाँ पर लिख देंगे हम एंगल 1 की जगह पर एंगल 2, क्योंकि एंगल 1 और एंगल 2 एक दूसरे के इक्वल हैं। हमने एंगल 2 क्यों लिखा, देखो इस वाले ट्राइंगल में पी एस आर वाले ट्राइंगल में एंगल आर आता है, ठीक है, और एंगल आर के साथ साथ एंगल 2 भी आता है, इसलिए 1 की जगह पर हमने यहाँ पर टू लिख दिया, इसी वाले ट्राइंगल के दोनों एंगल्स एक साइड में हमें मिल गए। अब हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे। सो ध्यान से देखो, जो हमारा ट्राइंगल पी क्यू एस है, इस वाले ट्राइंगल पी क्यू एस का एक्सटीरियर एंगल कौन सा है? ये हमारा पी क्यू एस, इसका एक्सटीरियर एंगल होगा पी एस आर, ये वाला इसका एक्सटीरियर एंगल होगा। और आपको पता है एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल होता है? जो भी इसके साथ वाला अंदर वाला एंगल होता है इसको छोड़कर बचे हुए दोनों एंगल्स के सम के equal. So angle P S R एक साइड में लिख लेते हैं यहाँ पर, एंगल पी एस आर जो है वो इक्वल होगा किसके? एंगल वन प्लस में एंगल क्यू के। सो यहाँ पर एंगल वन प्लस में एंगल क्यू। बिल्कुल इसी तरह से इस वाले ट्राइंगल पर हम अप्लाई करेंगे पी आर एस पर, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट है। पी आर एस में एक्सटीरियर एंगल कौन सा होगा? ये वाला पी एस क्यू। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ एंगल पी एस क्यू, और इसका एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल होगा? इसके साथ वाला जो अंदर का एंगल है, ठीक है, ये वाला एक्सटीरियर एंगल है अब की बार हमारा पी एस क्यू, इसके साथ में जो अंदर वाला एंगल है उसको छोड़ देंगे, ये एंगल किसके इक्वल होगा? बचे हुए दोनों एंगल्स के सम के इक्वल, यानी कि एंगल टू प्लस में एंगल आर, या फिर हम इस तरह से भी लिख सकते हैं एंगल आर प्लस में एंगल टू के इक्वल होगा। ये हमें यहाँ से कंक्लूजन निकाल लेना है पी क्यू एस वाले ट्राइंगल से और पी आर एस वाले ट्राइंगल से एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी अप्लाई करके। अब यहाँ पर आप देखो एंगल क्यू प्लस में angle one, angle Q plus में एंगल वन किसके इक्वल है? एंगल पी एस आर के, यानी कि इस वाले पार्ट की जगह पर मैं क्या रख सकता हूं? एंगल पी एस आर लिख देता हूं, एंगल पी एस आर। जो हमारा ये वाला साइन है ये एज इट इज आएगा ग्रेटर देन का। इसके बाद जो हमारा एंगल आर प्लस में एंगल टू है, यहां पर आप देख सकते हो एंगल आर प्लस में एंगल टू, इसकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं? पी एस क्यू, क्योंकि एंगल आर प्लस में एंगल टू इसी के इक्वल है, सो इसकी जगह पर हम लिख देते हैं एंगल पी एस क्यू। हमने यहाँ पर सिंपली पी क्यू एस पे एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगाई तो एंगल क्यू प्लस में एंगल वन इक्वल हो गया एंगल पी एस आर के, और पी आर एस पे जो हमने एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी लगाई तो एंगल आर प्लस में एंगल टू ये हो गया पी एस क्यू के। इन दोनों की जगह हमने इनकी वैल्यू पुट कर दी। सो हमें यही प्रूव करना था कि angle P S R greater than angle P S Q. ये हो गया हमारा यहाँ पर प्रूफ, लेकिन यहाँ पर रीजन में भी आ जाएगा बाय एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। बिल्कुल सिंपल वे में क्वेश्चन नंबर फाइव को यहाँ पर हमने सोल्व कर लिया है।